कि नभुष्टा बच्चो गणित की ओनलाइन प्लासेज में आप सभी लोग का अभी मंदन है स्वागत है मैं आप पर गणित अध्या पर कपिल देते हैं कि देखिए बच्चो हम दोग अक्षा साथ के अंदर पहला चक्टर हम लोगों ने पूरा कर लिया था परिमेशन क्या आज दूसरा चक्टर हम स्टार्ट करेंगे घातान का बहुत इंपोरेंट चीछ है आगे तक भी आपको काफी याद रखनी है और काफी इसका प्योग करना है उससे पहले मैं आप कहना चाहूंगा कि अगर आप लोगों के पहले अध्याय पहले एक्सेसराइज शूट गई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके उन सभी एक्सेसराइज को देख सकते हैं और इन वीडियो को जो आपके लिए बनाई जा रही है इन्हें बार-बार देखिए जो कॉंसेट जो बात समझ में ना है उसे वीडियो को आगे पीछे करके बार-बार देखने का प्यास की जो समय में आया है वह आप पूछते रहें हम सुरू करते हैं घाता है एक्सपोनें तो इस तरिके से लिखना पड़ रहा है ठीक है तो इसे हम घात के रुख में निरोकित करते हैं कैसे कि इसे बार लिखना हुआ है एक दो पीचार चार बार आपने अगना कर रहे है तो इसे दो की घात चार दा मत्तर क्या है दो की गुणा उसी में दो में ही चार बार एक है इसी तरह अगर ये कि गुणा दो गुणा दो इतना लिख सकते हैं तो गिवाद तीन इस पास का रहा है कि आपको ऊपर लिखें यहां पर सिर्फें जादा दर्फें अगराश पर लिखें तो भी पढ़ना है तो बहाद लिखें ना बुड़ास नीचे को हमां दो गड़ावड़ा लखती तो इस सब्सक्राइब क्या है किसी नमबर में उसी की इतनी बार की जाती है उसे घातान के रूप में लिख सकते हैं इसी तरीके से रेनास्मक भी यह आधा कहलाता है आपका दो क्या हो जाएं आधा और यह हो गया इसका घाता है इसे ठीक है ना घात या पावर बोलते हैं आप इसे तूब दिपावर फोर या दोफी घात चाऺ इस तरीके से इसी तरीके से दिफिनाटमघ सम्झहाएं है आपकी अगर मलें के आपके सेरे हम एक्सराइज पर जलते हैं, बार के कुछ एक और जपके रहेंगे, समझ रहें हैं दिरीक पहले आते हैं कि इतने हैं इसमें आपके एक्सराइज है तो एक पहना ही प्रेश्ट है अपने पास प्रेश्ट नम्बर एक तो अब आपको इसका मान गया करना है कि इसका वास्टिक मान या सज़तर मुरूप पर ही क्या रिखा रहा है अभी मैंने आपको बताया अगर धात पांच है तो इस संचे के पांच बार बना आपको पढ़ने हैं इसका मतलब आपका माइनस दो बते तीन गुणा में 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 माइनस दो बते तीन रें संट नाया achievements Почему शचीन जो राडगे रख्यां चार्क हो कि onDas सिरूंब के इर इना सक्षों कि जो मैसित अछे मैस किति हुआ चार ऊना गर्म प्लस की सब्सक्राइब कि अगर आपके आपके आज रिड चिन्यों की संख्या या माइनस की संख्या विशं विशं क्या हुआ था एक पांच साथ नो क्या है तो दो से नहीं करती संख्या है अगर रिड चिन्यों की संख्या या माइनस के जो चिन्यों है उनकी संख्या आपके पास विशं है तो माइनस की जाएगा ठीके आपके पास एक टीं पांट साथ 9 11 तरीके से आपके पास माइनस की चिन है तो उनकी भूना हमेशा माइसा आएगी और अगर यह सम है आपके पास माइनसज़गपास 2 4 6 8 10 किस दरीके से नहीं तो वो हमेशा प्लस आएगी माईस की मुणा परड़ी के बाद, अगर यह माईस की चीन आपके पास छे होते तो आपका प्रिणाम प्लस का अठीक है, अब आपके पास ऊपर लेकिए, यह आपके पास हो आपके है, इसे ट्रेट में लेकिने इंदर, ऊपर की पना ने एक, दो, तीन, चार, पर लेकिने पाद, यहां दीटा हुआ, तीन, उना तीन, उना तीन, उना तीन, और उना में ती, एक है, माईस चीन तो बाहर रहे हैं, उपर देखे, दो, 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 दो क्लियर यह बार जितना भी आपको लाद दे रखेंगे उतना युवार संक्या की गुना करण़ें और गुणा करण़ा की बार के यह आपको दियान और यह थियान रखना चिन्वा इन तो आप पाड़े जाती है ठीक है आप इसाम से आप कर सकते हैं यह प्रक्षा नाप देख प्रश्चन के पास तो वह हमेशा प्लस में आएगा यहां पर हमारे पास प्रश्चन के लिख दिक पहला प्रश्चन आपका यह तो इसमें आपका कौन सा सेकंड पार्ड सही वे आगे पर देंगे दूसरे प्रश्चन के आपको देखना है 3125 को घापना के उठमें लिखना है तो हमें क्या बढ़ना है जिसे हम सबने क्या है वे में किस से कटेगा तेहिए अंघ में कित ना है पांच है अगर गति में impact अन्धर तो हम इसे 5 से काटते हैं तिक नी बार चला 5 6 30 शिर्वार एक बचा यहां पर दो आगे से उतार लिया 12 12 इस पांच दूने 10 फिर 2 बचा और 5 25 जिसमें 5 बार फिर अंति ग्रम 5 है तो फिर 5 नी पांच दूने नंद कि भाइन असे 5 बच्चा एक फिर उस दो कर भार फिर सब्तहरा फिर पांच दूने 10 फिर 3 घंच रिख 11 1 पांच दूने तुछняर तरो हैं जरूरी निद है कि इस हैं इसमें है नोभाग सुनखर नहीं हो सकती है निस ए अधिर ίνद है इसे हैं कि अंति हो गया अक yol में न कि पास तो यहाँ पर देखिए इतने大家 पर आप जाता है 1 2 3 चाह gehen 5 पर 4-3 तंवैं हम जद दीख सकते हैं 31 25 बराभर सब्सक्राइब तो पर्स पार्ट इसका सही है ठीक है सब्सक्राइब और फिर उन्हें घातान गूप में लिख देए आगे बढ़ने हैं प्रश्ण नुम्र तीसरे प्रश्ण में देखे अध्युन कि इसकी उन्हें कितनी भारके सब्सक्राइब गए दो प्रश्ण में दीआ है डो की घात सब्सक्राइब तूरह और प्राल दो थी निवार किसी निवार कि साथ दो का दो कि न दो को ए भू आ जो कि नुद्धे वह सब्सक्राइब प्रश्ट नमबर चार चौने प्रश्ट में पुझे रखा है एक वर्णा के आप क्यारी की गुजा फांच पिटिक है इसके अक्षे तफल को घातिय संकेतन के रूप में दिखिए वर्ण की गुजा की गुजा कि वह आपको ले रखी है पांच में ठीक है वर्णा क्षेटपल क्या होता है अजय कि वर्णा क्षेटपल होता है गुजा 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 एक वर्ण की वर्ण की आएट की लम्बाई और चुटवाई होती है वर्ण क्या होता है आपके पास यह इसकी लंबाई और चुटाए समानों की वह आपका वर्द कहलाता है और इसका पुछे वहां का नमपड़े लिवा होता है यह जोजाए आपकी सब बर बर ठीके ना तो बुजा बना वर्द के लिखना चाहते हैं तो पांच बना वांच इतना पच्चेस वर्ण मेंटर इस वर्णे का शित पदहूँ गया नेक्स प्रिशन पर चलते हैं प्रश्ण नंबर पांच ऐसा करदे नहीं की ऐसी करद हो कि परस पार्ट में दो पीगाँ चाहर्ट ना में इन तीहाँ दो दोगी गाद चाथ, 2 गुराँ 2, 1 2, 2, 2, 3 गाद 2, 3 गुराँ ती, 2 बाद रहे हैं, अब इसे आपको स्वरल करना है, बच्छों देखिए अगर आपको फरिक्वेंट ली करना है तो कुछ गादां आपको याद कर लेने चाहिए, ठीक, जिसे दोगी गाद है, ठीक है न, तो यह चीजे जोड़ी सी आप याद करके चलें जिनकी कुछ गहतां आपके याद हो जाने चाहेंगे तो याद हो जाएंगे आपके इसमें कोई एसा रटने वाली बात नहीं है दीरे दीरे आप समझ जाएंगे जिब करते हैं इसकी आप देखें दो कि आपने चाल बार करें तो आपके पास हुआ और तीन की घाज दो बार करें जाली की कुणा तीन करके आपके पास नो और यह तो बच्छे आपको पताईए पाड़े आपके याद होंगी शोले में इसी तरीके से फिर आपका सब्सक्राइब करा देते हैं इसकी पार्ट में आपको दे रहता है माइनस दो की खाल तीन और माइनस में दस्की खाल तीन माइनस को इसलों की तौन करेंगे मैंने रहे तो जबtest को आपके पास रहें है तो परीड़ गंबने साथ मतायेगा है और यदि रिशांग यहाँ के संच्छा आपके पास विसम है क्वाम माइनस के सांथ आएगा तो यहांपर माइनस आपके पास 6 हैं फोलटाकर देखें अगर मैं से यहां से अच्छें आफके पास फोल मेलाकर माइनस मैनस के अब यहां पर आपने पास रहे हैं या माइनस इन इंप यहां और सब्सक्राइब कर लिखाने करते हैं सब्सक्राइब कि उसे लिखते हैं ढूंत निंद्ग थे हैं इतना हो जाता है और किसी भी जीरो वाले संट्राइट आपको दे रखता है तो जिखनी की सुचा उतनी की गुणा बढ़ जाती है जैसे हमें यहांपर 10 दे रखता है अगर यह सो होता तो उसका किन गुणा करते हैं तो चे जीरो हो जाती है अगर यह जाती है अब आठ जीरो ना एक हजाती है सिंपल सी बात है इतने हो गए आठ जार यह हमारा शुक्तर हो जाएगा इसका तो यह आपका पांचवा प्रश्म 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 आपको दे रखता है कि एक संख्या है आपके वाज पंद्राइट शूसों पच्चिस सब्सक्राइट을रा कि दुश्म आठ यह संकेतanu के एक जैसे कि अभी अभी प्रश्ण नंबर दो किया था इसी तरीकी का प्रश्ण नंबर 6 है आपको दे रखता है 15 625 इसके तबाद्य वाइंट में हमें करने हैं उसी प्रकार अंधिव पांच है किस से कटेगा पांच से ही कटेगा पांच दिया पंदरा तीम बार आगे 6 बचा पांच नम आज प्रकार बातब्वा अगराव नहीं है आप नहीं है अब जब दक मारे पास एक नीचे ना मिल जाए हमें तो अब देखिए कि पंदरा शेसर बच्टिस को आप क्या लिख सकते हैं पांच अब आपका फांच हो जया अब भाद आपको कि इस पांच आपको मिलें एक दो दी चार पांच छे तो क्या लिख से पांच की घाज छे ठीक है तो यह आपका च्छटा प्रश्ट की पूर्ण होगा और इसके और वो आपको चैप्टर से पहले कॉंसेंट दिया होता है काफी दमने चोड़ी भासा दे रखी हम भी उसे समझाने का प्रियास करते हैं पर उसे एक बार अवश्य बढ़ें देखिया करें उसमें काफी कुछ आपको क्लियर हो जाता है कॉंसेंट हो ही होता है आपका सीधे प्रश्नावली पर डूट पड़ते हैं तो वहां पर आपको कुछ बाते समझ में नहीं आती है वह या तो आपको टीचर से समझने पड़ती है या फिर वह किताब में भी देख सकते हैं जो बुद में आपको कौन सब्सक्राइब कर लिएगा इसे और अपने जानने वालों से इसे शेयर की दिएगा उन्हें भी सब्सक्राइब करने के लिए कहिएगा ताकि उनकी भी पढ़ाई पूर्णों से चलती रहे आज के लिए इतना ही धन्यवाद नमस्कार